बाकी खबरों और स्टॉक्स की तरफ आऊंगा, पहले ब्रोकरेजेस के रडार पे क्या है। दो स्टॉक्स हैं अलग अलग। cipla, Kanchan good morning, क्या अपडेट्स हैं इसको लेकर?
Good morning. यहाँ पे हमें जो करंट भाव चल रहा है इस टाइम पे हो सकता है कि 15 से 20% का इजाफा देखने को मिले। नोमुरा ने यहाँ पे अपनी राय को अपग्रेड कर दिया, खरीदारी की राय दी है। अगर हम, अ, ओवरऑल सेक्टर की बात करें तो उसके कंपैरिजन में यहाँ पे थोड़ा सा अंडर परफॉर्मेंस हमें जरूर देखने को मिला है, बट स्टिल यहाँ पे जो रिस्क रिवॉर्ड का रेशियो है वो इस टाइम पे फेवरेबल दिखाई दे रहा है। गोवा का जो इनका इंस्पेक्शन हुआ था उसका रिजल्ट भी जो है वो फेवरेबल आया, जो कंपनी के लिए एक पॉजिटिव एस्पेक्ट है। साथ ही साथ फिस्कल ईयर 25 से लेकर 27 में जो इनहेलर्स हैं और साथ ही साथ जो इंजेक्टेबल्स है वहाँ पे हमें एक अच्छा खासा अपसाइड देखने को मिल सकता है। अब इनका जो एंटी रेट्रो वायरल, वायरल ड्रग है वहां से भी फिस्कल ईयर 30 के बाद एक अच्छा खासा मुनाफा आता हुआ दिखाई दे सकता है। बेसिकली जो ड्रग है वो एचआईवी और एड्स के इलाज के काम आता है और साथ ही साथ अगर आगे की बात करी जाए फॉरवर्ड अर्निंग्स की तो वहां का भी जो नंबर है वो काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव नजर आ रहा है।
ओके, ये है cipla। cipla फार्मास्यूटिकल्स में एक ज्यादा बेहतर प्लेस्ड काउंटर शायद इस ब्रोकरेज के लिहाज से 1800 के लक्ष्य, 1560 के आसपास इस समय कामकाज। bharti airtel, इस पे भी एक इंटरेस्टिंग रिपोर्ट। कंचन क्या अपडेट?
डीएम कैपिटल ने यहाँ पे अपनी कवरेज स्टार्ट की है और खरीदारी की राय दी है और लक्ष्य यहाँ पे दे दिया है 1970 का, यानी कि 25 से 30% का इजाफा देखा जा सकता है। सोलह, अ, 1613 के भाव पे इस टाइम पे ट्रेड कर रहा है। अब कई सालों से हमने देखा है कि टेलीकॉम सेक्टर में एक रोलर कोस्टर राइड देखने को मिली है, लेकिन इस टाइम पे देखा जाए तो ये जो सेक्टर है ओवरऑल अपने मैच्योरिटी स्टेज पे पहुंच गया है। अगर वायरलेस सब्सक्राइबर की बात करी जाए तो यहाँ पे हमें वाई एन वाई बेसिस पे 2% की ग्रोथ एक्सपेक्टेड है। इनफैक्ट, अ, अगर हम, अ, बा-, आरपू देखें तो यहाँ पे भी 7% का एक अपसाइड देखा जा सकता है। होम ब्रॉडबैंड, अ, अब मल्टी ईयर की ग्रोथ के स्टेज पे पहुंच गया है। साथ ही साथ अगर बी टू बी बिजनेस की बात करी जाए तो यहाँ पे भी हमें कॉन्टिन्यूसली एक्सपेंशन देखने को मिल रहा है। इंडिया की बात करी जाए तो फिस्कल ईयर 25 से लेकर 27 में यहाँ पे हमें रेवेन्यू में अप्रॉक्सीमेटली 12% की ग्रोथ देखने को मिल सकती है। साथ ही साथ एबिटा सीएजीआर में भी 15% अपसाइड की उम्मीदें जताई जा रही है। ओवरऑल इसके वैल्यूएशन की बात करी जाए तो वो काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लग रहा है। और अगर अफ्रीका के बिजनेस की बात करी जाए तो वहाँ पे तो ये की प्लेयर बन के खड़ा हुआ ही है।
हम्म, cipla पिछले हफ्ते अपने रडार पे भी था, अपन ने वो बिग स्टॉक्स पे भी डिटेल में चर्चा करी थी जब वो कोई प्लांट रिलेटेड अपडेट आया था यूएसएफडीए का। खैर, और अब ब्रोकरेज भी थम्स अप देती हुई bharti airtel। लेकिन भाई साहब मतलब कि फ्राइडे की क्लोज से बाईस, बीस बाईस परसेंट का अपसाइड नजर आता है और ये वो स्टॉक है जो 500 से चर्चा हो रही है इस प्लेटफॉर्म पे, चैनल पे, आज 1600 पे आके खड़ा हुआ और अभी भी मीनिंगफुल अपसाइड ब्रोकरेजेस को रडार नजर आ रहे हैं। मयूरेश, आप लोग का कॉल क्या है bharti airtel पे? 1600 पे आप लोग बायर्स हो या नहीं हो?
लंबी अवधि के लिए।
नहीं, जिनके जिनके पास से बिल्कुल होल्ड करना चाहिए Ashish ji. I think large part of the good news जो आरपू इंक्रीज से हुआ था वो शायद प्राइस में आ चुके हैं। नंबर्स काफी ठीक ठाक थे ये तिमाही में, अगर आप वन ऑफ्स को छोड़ दें तो मुझे लगता है India performance, Africa performance was very very decent. Wireless और एंटरप्राइज बिजनेस जो both should have a decent amount of growth. और जो एक सबसे बड़ी दिक्कत का पॉइंट था पूरे सेक्टर के लिए कि they are losing subscribers both Airtel and Jio to BSNL. मुझे लगता है ये सारे लो वीडिंग या लो सब्सक्राइबर बेस है जो शायद मूव हो रहा है बीएसएनएल के लिए। जो क्वालिटेटिव सब्सक्राइबर्स है वो अभी भी एयरटेल और जियो के साथ ही है। And on the other hand I think service network BSNL की इंप्रूव होनी चाहिए if these subscribers have to stay. तो मुझे बहुत बड़ी दिक्कत नहीं लगती, नंबर्स आर गुड, मुझे लगता है जिनके पास है बिल्कुल होल्ड करना चाहिए।
ओके, bharti airtel भाई रडार पे डैम कैपिटल की रिपोर्ट आती है तो आमतौर पे स्टॉक बड़ी हरकत में आते हैं। देखिए, देखते हैं आज कैसा बिहेव करता है। आ,